गुड इवनिंग स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है circle. तो इस टॉपिक के अंदर हम circle के बारे में और circle की प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे। तो इसकी शुरुआत करते हैं उसकी डेफिनेशन से circle की। So what is a circle? A circle is a close curve which is not a polygon. Circle एक ऐसा क्लोज कर्व है जो पॉलीगॉन नहीं है, ठीक है, पॉलीगॉन नहीं है क्योंकि इसमें इतने लाइन सेगमेंट यूज़ होते ही नहीं है, ठीक है। तो एक सिंपल इसकी डेफिनेशन है कि circle is a close curve which is not a polygon, ठीक है। दूसरा उसकी प्रॉपर्टी के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आपको circle दिख रहा है कि यहाँ पे circle जो है वो ड्रॉ किया गया है, जिसमें जो सेंटर है वो है पॉइंट सी, ठीक है। फिर लाइन सेगमेंट ड्रॉ की है जैसे कि सी ए, सी पी और सी बी और सी ए, ठीक है। तो जो लाइन सेगमेंट जो circle के पॉइंट को circle के सेंटर से जोड़ती हो उसे हम कहेंगे रेडियस। एग्जाम्पल, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि रेडियस कौन-कौन सी होगी, तो देखिए यहाँ पे circle पे पॉइंट है पॉइंट ए, जिसके साथ एक लाइन सेगमेंट जो है वो सेंटर सी के साथ जॉइंट है, तो वो रेडियस कहलाएगी। सेम वे यहाँ से सेंटर सी से एक लाइन सेगमेंट जो है वो शुरू होते हुए पॉइंट पी तक जाती है, तो वो भी रेडियस कहलाएगी, ठीक है। Then सी से बी तक वो भी एक रेडियस है, और सी से एम तक, ठीक है। तो ये circle का रेडियस हुआ। और रेडियस को अगर हम दूसरे वर्ड में कहें तो आप कह सकते हो कि circle के किसी भी पॉइंट से circle के सेंटर का हाफ डिस्टेंस यानी आधा डिस्टेंस, जैसे आपको दिख रहा है कि ये सिर्फ आधा डिस्टेंस है, ठीक है। स्टूडेंट्स, अभी हम बात करेंगे एक और टॉपिक की, that is diameter. तो डायमीटर ऑफ circle क्या होता है? डायमीटर ऑफ circle का जो डेफिनेशन है, that is a line segment that is pass from the centre of the circle, that starting from the one point of the circle and end to the other point of the circle, it is called the diameter. यानी कि ऐसी लाइन सेगमेंट जो circle के एक एंड से शुरू होती हो और दूसरे एंड को जाके ख़त्म होती हो और सेंटर को भी पास करती हो। तो यहाँ पे आप ये जो लाइन सेगमेंट देख रहे हो, ठीक है, वो पॉइंट पी से शुरू हो रहा है, सेंटर सी से पास होते हुए पॉइंट ए पे एम पे ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो ये लंबा सा जो लाइन सेगमेंट है जिसे हम कॉर्ड भी कहते हैं, वो circle का डायमीटर है। और आप दूसरी लैंग्वेज में ये भी कह सकते हो कि अगर दो रेडियस को अगर इकट्ठा किया जाए तो वो डायमीटर बनता है। यस, यानी कि आप लिख सकते हो जैसे रेडियस को जो है वो आर से सिंबलाइज करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि टू आर यानी कि दो radius equal to diameter of circle, ठीक है। तो ये हमें सिर्फ ध्यान रखना है कि दो रेडियस जो होते हैं, two radius that is equal to one diameter, ठीक है। सो डायमीटर को हम डी से डिनोट करते हैं, ओके। मैं एक बार इसे फिर से रिपीट करता हूँ कि रेडियस क्या होता है। जहाँ रेडियस वो लाइन सेगमेंट है जो सेंटर से शुरू होते हुए सर्कल किसी एंड पॉइंट पे ख़त्म होता हो, ठीक है, इसको हम रेडियस कहते हैं। लेकिन डायमीटर क्या है, जब एक ऐसी लाइन सेगमेंट या ऐसा कोई कोड जो सर्कल किसी एक एंड पॉइंट से शुरू होता है और सेंटर से पास होते हुए सर्कल के दूसरे एंड पे जाके रुकता है, तो उसे हम डायमीटर कहेंगे। यहाँ पे आप डायमीटर जो है पीएम को कह सकते हो, और ए से लेके अगर मैं इस पॉइंट का नाम दे दूँ एफ, तो ए एफ भी उसका डायमीटर जो है वो कहलाएगा, ठीक है। अब उसमें आगे बढ़ते हैं। अब दूसरी एक चीज़ ये है कि डायमीटर को हम longest chord on the circle भी कह सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा कोड होता है सर्कल के ऊपर। अब क्वेश्चन होता है कि कोड क्या है, तो कोड एक ऐसा लाइन सेगमेंट है जो सर्कल के पॉइंट को जोड़ता है। एग्जाम्पल यहाँ पे जो आपको दिख रहा है कि मैंने लिखा है यहाँ पे कोड पीबी, ठीक है। तो यहाँ पे सर्कल के दो पॉइंट को ये कोड जो है वो ज्वाइन कर रहा है, ठीक है, इसलिए मैंने इसका नाम दिया है कोड पीबी, ओके। अब आगे बढ़ते हैं कि यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे रेडियस कौन-कौन है, तो C B, C P, C A और सी एम, ठीक है। तो ये सारे रेडियस के एग्जाम्पल्स हैं। और यहाँ पे लिखा है कि P M equal to diameter of circle. आप इसमें ए एफ को भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। Now P B is a chord connect two point P and B on circle, जो मैंने आपको अभी अभी बताया कि पी बी जो है एक ऐसा लाइन सेगमेंट है कि सर्कल के दो पॉइंट को ज्वाइन करता हो, ठीक है। अब उसके नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं जिसका नाम है आर्क। तो स्टूडेंट क्वेश्चन ये होता है कि आर्क क्या है। तो आर्क एक ऐस, ऐसा कोई भी पोर्शन है जो सर्कल को कवर करता हो। जैसे कि मैंने ये जो डार्क साइड की है यहाँ पे दो पॉइंट ले लिए हैं, ठीक है। यहाँ पे मान लो कि सेंटर सी हो, ठीक है, तो एक ऐसा पोर्शन है circle के ऊपर जो circle को कवर करता हो उसके सेंटर से, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि ये this is the arc P Q on a circle, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो आर्क जो है वो पी क्यू है, ठीक है। अब, अब हमने पढ़ा भी है बहुत बार कि ट्रायंगल जब होता है या फिर स्क्वायर होता है तो इंटीरियर एक्सटीरियर साइड, तो वैसा कुछ circle में भी होता है। तो आगे के पार्ट में वो पड़ेगी कि वो क्या है। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे जो पार्ट है उसमें जो है उसे बोलते हैं सेक्टर, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन ये होता है कि सेक्टर ऑफ the circle क्या है। सो, यहाँ पे एक डेफिनेशन है कि सेक्टर क्या होता है। A region in the interior of a circle enclose by an arc on one side and pair of radii on other two side is called sector. यानी कि एक और चीज़, अगर रेडियस जो है दो हो circle पे या मतलब कि एक से ज़्यादा हो तो उसको प्लूरल फॉर्म जो है हम कहते हैं radii, okay, R A D double I, radii. तो यहाँ पे जो डेफिनेशन है कि सेक्टर ऑफ the circle क्या होता है, तो उसका डेफिनेशन ये है, a region in the interior of circle enclosed by an arc on one side and pair of radii. यानी कि सेक्टर वो रीजन है जो आर्क और circle की रेडियाई से, रेडियाई के एंक्लोज होने के बाद बनता है। यानी कि सेक्टर को circle की आर्क और circle की रेडियाई जो है वो क्लोज करती है। जैसे कि आपको ये इनर रीजन दिख रहा है जो आर्क पी क्यू और रेडियाई एम सी और सी क्यू से कवर हो रहा है, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप कि देखो ये है रेडियाई एम सी और क्यू सी, ये दो रेडियाई है। यहाँ पे circle पे आर्क क्या है, पी क्यू है। तो ये आर्क और रेडियाई मिलके एक एरिया को जो है क्लोज कर रहे हैं, यानी कि उनके अंडर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो इनर पोर्शन है उससे हम कहेंगे सेक्टर। तो आप एक और बार पढ़ सकते हो, a region in the interior of the circle, यानी कि अंदर का region interior of the circle enclose by, यानी कि कवर हो जाना, क्लोज करना, बाय किससे, बाय एन आर्क, यहाँ पे है arc P Q on one side and pair of radii. Pair of radii का मतलब है दो रेडियस से, जैसे कि ये है सी एम और सी क्यू, ठीक है। सो in other two side, radii on other two side, यानी कि आर्क ने वन साइड से कवर किया है और रेडियाई ने दो साइड से कवर किया है, उस रीजन को हम लोग, उस अंदर के रीजन को हम लोग जो है वो सेक्टर कहेंगे, ठीक है। This is called the sector of the circle. फिर से एक बार, रेडियाई के दो साइड से और आर्क के एक साइड से जो एरिया कवर हो रहा है अंदर का circle का, उसे हम सेक्टर ऑफ the circle कहेंगे। ओके, अब चलिए दूसरे एक, अ, प्रॉपर्टी पे जाते हैं circle की, that is called the segment. तो क्वेश्चन होता है कि सेगमेंट क्या है, तो ये उसकी डेफिनेशन है, region in the interior of a circle enclose by a chord and arc is called segment of the circle. यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो, एक तो ये अंदर का रीजन है यानी कि इंटीरियर, ठीक है, किससे एनक्लोज हो रहा है, कोड से। अब यहाँ पे कोड जो है वो है बीडी, ठीक है, और आर्क भी है वो भी है बीडी, ठीक है, यानी अंदर का ऐसा रीजन जो कोड से और आर्क से कवर होता हो उसको हम लोग कहेंगे सेगमेंट। अगर आपको यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन हो रहा है क्या आर्क और कोड सेम हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे मैंने बीडी को एज ए कोड लिया हुआ है और ये जो डार्क पोर्शन आपको दिख रहा है मैंने बीडी को एज ए आर्क लिया हुआ है, जिसका रिजल्ट मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो आप देख सकते हो कि ये कोड और आर्क से जो रीजन क्लोज हो रहा है that is called the segment of the circle, ठीक है। तो अगेन मैं पढ़ रहा हूँ, a region in the interior of a circle enclosed by a chord and arc is called a segment of the circle. यानी कि वो रीजन जो कोड और आर्क से कवर होता हो उसे मैं सेगमेंट कहूँगा। ओके, अब एक लास्ट जो है वो टॉपिक लेते हैं circle के अंदर, uh, that is the circumference of the circle. तो सर्कमफ्रेंस ऑफ the circle क्या होता है, वो सिंपली एक आउटर रीजन होता है circle का, जैसे आप कह सकते हो बॉर्डर, ठीक है, उससे हम सर्कमफ्रेंस ऑफ the circle कहेंगे, ठीक है। A distance around a circle is called circumference of the circle, या तो आप उसका बोल सकते हो कि पूरा एरिया, ठीक है। And then last is semi circle. तो सेमी सर्कल क्या होता है, सेमी सर्कल और कुछ नहीं लेकिन circle का आधा हिस्सा होता है। तो यहाँ पे सिर्फ दो फिगर ड्रॉ करके दी है कि एक डायमीटर जो होता है वो circle को दो हिस्सों में डिवाइड करता है, या तो इस तरह या तो इस तरह, और जो रिजल्ट निकलता है एंड वो होता है इस तरह, यानी कि it is called half circle भी बोल सकते हो और सेमी सर्कल भी बोल सकते हो। यहाँ पे पी एम डायमीटर है और यहाँ पे एक पार्ट आपको दिखाया गया है, तो कुछ और पार्ट इस तरह से भी हो सकते हैं। They all are called the Semi circle of the circle, यानी कि उसका हाफ हाफ पार्ट है circle का। ओके, तो स्टूडेंट्स अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं उसका सॉल्यूशन भी दे दूंगा, ये सिर्फ उसकी एक्सप्लेनेशन थी, ठीक है। और सुनने के लिए thank you.